आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास एट के लिए जनरल इंग्लिश में एक टॉपिक पढ़ेंगे जो है प्रोज नंबर फाइव। टॉपिक है Polo the king of games. बच्चों, आपको याद होगा कल हमने इसका पहला पैराग्राफ पढ़ा था। आज हम इसका दूसरा पैराग्राफ पढ़ने जा रहे हैं। आप अपनी बुक देखिए। Centrally, certainly, Polo reflects all the qualities that made the Mongol horders the greatest nation of horsemen in the ancient world. Great equestrian skills coupled with a clear eye and stout heart are the prerequisites of a polo player. Polo was born in Central Asia, spent its childhood in Iran, in Iran and attained maturity in the northern areas. Equestrian का मतलब है घुड़सवारी, होर्डर्स का मतलब है भीड़, प्रीरिक्विजिट का मतलब है शर्त। अब हम टॉपिक की तरफ आएंगे। Certainly Polo reflects all the qualities that made the Mongol horders the greatest nation of a horseman in the ancient world. यानी यकीनी तौर पर पोलो जो है, पोलो में उन सभी खसूसियात की झलक मिलती है जिन्होंने मंगोल के ग्रोहों को कदीम दुनिया में घुड़सवारी की अजीम कौम बना दिया था। यानी कदीम ज़माने में मंगोल के ग्रोह जो थे उनको घुड़सवारी की एक अजीम कौम माना जाता था। Great equestrian skills coupled with a clear eye and stout heart are the prerequisites of a polo player. घुड़सवारी की जो महारत है इसमें इसके लिए लाजमी है कि घुड़सवार जो होता है घुड़ उसमें वाज़ेह नज़र होनी चाहिए, उसमें मज़बूत दिल होना चाहिए और घुड़सवारी की महारत जो है इसमें वाज़ेह नज़र और मज़बूत दिल भी शामिल होना चाहिए, तभी वो एक घुड़सवार बन सकता है। और ये चीज़ें जो है, ये महारत जो है घुड़सवार घुड़सवारी की जो ये महारत है जिसमें वाज़ेह नज़र और मज़बूत दिल होता है, यही चीज़ें जो है यही पोलो के खिलाड़ी की लाजमी शराइत होती है। यानी पोलो का खिलाड़ी जो होता है उसमें घुड़सवारी की महारत होनी चाहिए, उसमें वाज़ेह नज़र होना चाहिए, उसमें मज़बूत दिल होना चाहिए। Polo was born in Central Asia, spent its childhood in Iran and attained maturity in the northern areas. Polo जो है इसका जन्म कहाँ से हुआ? इसका जन्म वस्ती एशिया में हुआ और उसके बाद it spent its childhood in Iran, इसने अपना बचपन ईरान में गुजारा। And attained maturity in the northern areas, और उसने अपनी बलूगियत शुमाली इलाकों में हासिल की।
तो आज हमने यही पढ़ा कि पोलो के जो है, पोलो में उन सभी खसूसियात की झलक मिलती है जिन्होंने मंगोल के ग्रोहों को कदीम दुनिया में घुड़सवारी की एक अजीम कौम बना दिया था। और हमने ये भी पढ़ा कि घुड़सवारी की महारत जो होती है, घुड़सवारी की महारत जिसमें वाज़ेह नज़र और मज़बूत दिल शामिल होता है, यही चीज़ें जो है मज़बूत दिल या वाज़ेह नज़र या उसकी महारत, यही एक पोलो के खिलाड़ी के लिए ये लाज़मी होती है, ये लाज़मी शराइत उसमें होती है। और पोलो का जन्म जो है ये वस्ती एशिया में हुआ, उसने अपना बचपन ईरान में गुजारा और उस बलूग़त जो है वो शुमाली इलाकों में उसने हासिल की। तो आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे हम एक और पोर्शन इस टॉपिक का। टिल then अल्लाह हाफिज़।